नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Indian Study के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए Online Test का लेसन नंबर 34 है, जिसमें काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया गया है। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चंस पूछता हूं और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होता है। तो आज मैं फिर आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। दोस्तों, मैं अनअकैडमी पर ही पढ़ाता हूं, तो अनअकैडमी पर मुझे फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और वहां जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा अपलोड किए गए कोर्सेज का लाभ उठा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। जो लोग यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप मुझे अनअकैडमी पर आज ही फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग कोर्स प्रोवाइड करवाता रहता हूँ डेली बेसिस पे। एक कोर्स का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि निम्नलिखित समीकरण में एक नियम का पालन करता है ये समीकरण, तो सी के पूर्ण करने के लिए सही मान बताइए। देखो ए है, बी है, सी है, तीनों समीकरण है। देखो अगर 16 का हम 18 में मल्टीप्लाई करवा देंगे तो हो जाएगा आपका 288, 19 का 21 में मल्टीप्लाई करवा देंगे तो हो जाएगा आपका 399, 12 का 15 में हमने मल्टीप्लाई करवाया तो आपका आंसर आएगा आपका 180, जब हमने 12 का 15 में मल्टीप्लाई करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक विशिष्ट कोड में एफ आई आर को 33 लिखा जाता है, एल I T को 41 लिखा जाता है, तो टी ओ एम को क्या लिखेंगे? तो देख लीजिए दोस्तों, एफ आपका छठवें स्थान पे होता है, आई आपका नौवें स्थान पे होता है और आर आपका अठारहवें स्थान पर होता है। जब इन सबको हमने जोड़ा तो आपका 33 आ गया। इसी प्रकार से लिट के स्थानों को जोड़ा तो आपका 41 आ जाएगा। अब टॉम में देखो टी जो है वो ट्वेंटी स्थान यानी कि बीसवें स्थान पे, जे जो है ओ जो है वो आपका पंद्रहवें स्थान पे आता है और एम आपका तेरहवें स्थान पे आता है। तो इन सबको जोड़ेंगे तो आपका 48 आ जाएगा, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका रीजनिंग का है कि फ्रेम को सात नौ छः तीन पाँच लिखा जाता है, टॉवेल को दो एक आठ पाँच चार लिखा जाता है, तो वॉर्म को क्या लिखेंगे? तो देख लीजिए दोस्तों, डब्लू का जो यहाँ से कोड निकल के आया वो है आपका आठ। अब सबसे पहले देख लीजिए कि आठ किस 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 ऑप्शंस में दिया। तो देखो एक ही ऑप्शन है जिसमें आठ दिया, यानी कि दूसरा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। आपको इसमें ज़्यादा और टाइम खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि निम्नलिखित दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए कि इसमें से कौन सा विषम होगा। ठीक है, सात सौ उनतीस, दो सौ पच्चीस, इक्यासी और दो सौ छप्पन। अच्छा, दो सौ छप्पन को आप एक बार दो सौ पैंसठ कर लीजिए। क्या कर लीजिए? दो सौ पैंसठ। तो आपका ये क्वेश्चन सही है। कैसे? सात सौ उनतीस आपका स्क्वायर होता है सत्ताईस का, दो सौ पच्चीस आपका पच्चीस का स्क्वायर होता है, उसी प्रकार से आपका इक्यासी जो है वो नौ का स्क्वायर होता है, जबकि दो सौ पैंसठ किसी का स्क्वायर नहीं होता है, इसलिए आपका चौथा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संबंधित शब्द में से या संबंधित क्वेश्चन में से विषम को चुनिए। सेब, केला, टमाटर और फूल गोभी, इसमें से विषम क्या होगा? सेब देखो आपका फल में आता है, केला भी आपका फल में आता है, टमाटर भी आपका फल में आता है, लेकिन फूल गोभी जो है वो आपका सब्जी विभाग में आता है। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि अगर हम अष्टभुज को 64 लिखते हैं, कितना दोस्तों? 64, और तो सप्तभुज को कितना लिखेंगे? देखो अष्टभुज में कितनी भुजाएं होती हैं? आठ भुजाएं होती हैं ऑक्टागन में। आठ का स्क्वायर करा तो कितना आ गया आपका? चौंसठ। सप्तभुज में कितनी भुजाएं होती हैं? सप्तभुज में आपकी सात भुजाएं होती हैं। सात का स्क्वायर करा तो कितना आ गया आपका? उनचास। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये लिखा, ये आपका जीवाश्म की, अगर जीवाश्म से संबंधित है तो मस्तिष्क विज्ञान किससे संबंधित होगा? खोपड़ी से, अग्नाशय से, थायराइड से या फेफड़े से? तो पहले तो आप ये देख लीजिए कि जीवाश्म की जो है वो जीवाश्म से संबंधित है, तो मस्तिष्क विज्ञान आपका खोपड़ी से संबंधित होगा। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रीजनिंग का है। अगर डी को हम 25 से डिनोट करते हैं तो एफ को किससे डिनोट करेंगे? तो देखना दोस्तों, डी जो है वो चौथे स्थान पे आता है, चार में एक जोड़ा तो हो गया आपका पाँच। अब हमने पाँच का कर दिया स्क्वायर, तो कितना आ गया आपके सामने? पच्चीस। इसी प्रकार से देख लीजिए, छः आता है, एफ आता है छठवें स्थान पे, छः में एक जोड़ा तो हो गया आपका सात, और सात का कर दिया हमने स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा ये? फोर्टी नाइन। यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अनल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? समीर, पवन, हवा या ज्वाला। देखना हम बात कर रहे हैं अनल की, ठीक है। अब देखो एक होता है आपका अनिल, तो वो अलग है, ये जो आपके सामने लिखा है वे आपका अनल, तो अनल का जो आपका पर्यायवाची होगा वो हो जाएगा आपका ज्वाला। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है। जबकि समीर हुआ, पवन हुआ, हवा हुआ, ये सब अनिल के पर्यायवाची हैं। तो एक ही मात्रा का डिफरेंस है जिससे क्वेश्चन पूरा आपका चेंज हो जाता है। नेक्स्ट है आपका छक्के छुड़ाने मुहावरे का सही अर्थ क्या है, ये हमको बताना है। भगा देना, धोखा देना, बुरी तरह पराजित करना या मेहनत करना। तो छक्के छुड़ाने मुहावरे का जो आपका सही अर्थ है वो है आपका बुरी तरह पराजित करना। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द बताइए क्या होगा? दूरदर्शी, दत्तचित्र, कुशाग्र बुद्धि या जितेंद्रिय। तो इंद्रियों को जीतने वाले के लिए जो आपका एक शब्द होगा वो हो जाएगा आपका जितेंद्रिय। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि तुरंग का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? घोटक, गुड़ाकेश, चक्षु या तिमिर। हम बात कर रहे हैं तुरंग के पर्यायवाची शब्द की, तो तुरंग का जो आपका पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा आपका घोटक। और दोस्तों तुरंग हुआ और जो घोटक हुआ, ये सब के सब जो आपके पर्यायवाची शब्द हैं ये घोड़े के पर्यायवाची शब्द हैं। किसके दोस्तों? घोड़े के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दाता का विलोम शब्द क्या होगा? यहाँ पर आपका विलोम शब्द लिखना भूल गए हैं, इसलिए आप इसको करेक्ट या करेक्शन कर लीजिएगा। तो दाता का विलोम शब्द बताना है, दानी, अग, याचक या गरीब। तो दाता का जो आपका विलोम शब्द होगा वो होगा आपका याचक, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ताजमहल के जो आपके मुख्य वास्तुकार थे वह कौन थे, ये हमको बताना है। शाहजहां, उस्ताद अहमद लाहौरी, उस्ताद राशिद खान या उस्ताद सुल्तान खान। तो ताजमहल के जो आपके मुख्य वास्तुकार थे वो थे आपके उस्ताद अहमद लाहौरी, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि निम्नलिखित में से किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री है, ये हमको बताना है। कौन ऐसी महिला हैं जो किसी राज्य की पहली मुख्यमंत्री थी, वो भी महिला? वसुंधरा राजे, जयललिता, ममता बनर्जी या सुचेता कृपलानी। तो आपका जो सही उत्तर है वो है आपका सुचेता कृपलानी। इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि उत्तर प्रदेश में कितने प्रभाग हैं? कितने दोस्तों? प्रभाग, ठीक है, प्रभाव लिखा है, करेक्शन कर लीजिएगा, स्पेलिंग गलत है, प्रभाग है। ट्वेंटी उन्नीस यानी कि बीस, उन्नीस, अठारह या सोलह। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वह क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा आपका अठारह। उत्तर प्रदेश में अठारह प्रभाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नहर जो प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, सुएज नहर, मलक्का नहर, पनामा नहर या जिब्राल्टर जल संधि। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पनामा नहर। प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से कौन जोड़ती है? पनामा नहर। नेक्स्ट है आपका कि उत्तर प्रदेश का उच्चतम बिंदु क्या है? एमसठ चोटी, नंदा देवी, बिरारी या रिचना पहाड़। तो अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के उच्चतम बिंदु की, तो उत्तर प्रदेश का जो आपका उच्चतम बिंदु है वो है आपका एमसठ चोटी, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन के हृदय के अध्ययन को क्या कहा जाता है ये हमको बताना है। इकोलॉजी, डर्मेटोलॉजी, कार्डियोलॉजी या डेमो, डेमोग्राफी। अगर हम बात करें हृदय के अध्ययन की, तो हृदय के अध्ययन को क्या कहा जाता है दोस्तों? हृदय के अध्ययन को कहा जाता है आपका कार्डियोलॉजी। तो इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको पढ़ा दिए। अब आपको ईमानदारी के साथ बताने हैं कि आपके इस 20 में से कितने नंबर आ रहे हैं। अब लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज का जो आपका क्वेश्चन है वो ये रहा आपके सामने।
नरोरा परमाणु ऊर्जा प्लांट उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है, ये हमको बताना है। बुलंदशहर में, बाराबंकी में, सहारनपुर में या चंदौसी में? तो सही उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका आज का इस आज का टेस्ट जो कि मैंने आज की वीडियो में आपको कवर करवा दिया। अगर आपको टेस्ट पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्त तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। लाइक करेंगे तो ज़्यादा लोगों के पास वीडियो पहुंच पाएगी, जिससे क्या होगा कि जितने भी यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं जितने भी बच्चे, तो उन तक ये वीडियो पहुंच सकेगी। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।